मार्केट को, बैंक निफ्टी के मार्केट को ध्यान से देखा जाएगा तो यहाँ पे मार्केट ने इस हफ्ते का जो कैंडल बनाया है वो बहुत ज़्यादा शानदार स्ट्रॉन्ग कैंडल है। इस स्ट्रॉन्ग कैंडल के पीछे की मंशा को समझिएगा कि मार्केट ने इसको बिल्कुल रेजिस्टेंस के पास छू के आया है। अब बात आती है कि मार्केट ऐसे जगह पे बीच में, मझधार में बीच में खड़ा हुआ है, ऐसे समय पे आपके पास कौन सी रणनीति बनती है? क्या मार्केट यहाँ से और ऊपर जाएगा या मार्केट में गिरावट आएगा? अगर हम मार्केट के मार्च फरवरी महीने के अगर कैंडल्स को देखते हैं तो यहाँ पर एक कैंडल देखिए जहाँ पे मार्केट सपोर्ट से लेके ऊपर गया। अगला कैंडल देखेंगे तो मार्केट में हमने एक कैंडल ऊपर की ओर आया, लेकिन उसके बाद अगला जो कैंडल है अगला हफ्ता मार्केट नीचे आया। उसी तरीके से इस कैंडल को देखिए, ये कैंडल भी मार्केट रेजिस्टेंस को छुआ, नीचे आया और उसके बाद मार्केट में हमने बहुत तेज और शार्प गिरावट देखा। ये मार्च महीने में हमने देख लिया है। अभी अगर बात करेंगे तो सेम उसी प्रकार से ये जो कैंडल है, पहले मार्केट ने सपोर्ट दिया है, अगला कैंडल एक डॉजी टाइप कैंडल बना, ना ऊपर गया ना नीचे गया। मार्केट लगभग लगभग वो आपको याद होगा 15 तारीख, 16 तारीख, 17 तारीख, ये वो दिनों का हफ्ता है। और ये वाला जो हफ्ता है ये मार्केट बहुत बढ़िया बुलिश रहा, पर मार्केट ने टच करके फिर नीचे ही मार्केट अपना क्लोज दिया है। अब आगे आने वाले हफ्ता जो सोमवार से शुरू होगा तो उसमें हम क्या देख पाएंगे? उसमें हम ये पक्का देख पाएंगे कि मार्केट कुछ करेक्शन तो करेगा ज़रूर। अब ये करेक्शन अगर करने आता है तो मार्केट के पास सबसे पहला जो एंट्री रहेगा या सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा वो होगा forty eight thousand, forty eight thousand का, क्योंकि मार्केट इस लेवल को इससे पहले बहुत बार टेस्ट कर चुका है। आप देखेंगे तो इस कैंडल को मार्केट ने बहुत बढ़िया सपोर्ट एज ए सपोर्ट इस्तेमाल किया था, अगला कैंडल में मार्केट ने सपोर्ट इस्तेमाल किया था, तो मार्केट शुरुआत में यहाँ पर आके एक बार ज़रूर ठहराव दे सकता है। तो मतलब हम बात कर रहे हैं कि मार्केट में इस एक दो दिन के अंदर, शुरुआती दो दिन के अंदर हमें अगर मार्केट नीचे अगर आता हुआ दिखेगा तो ये करीबन 900 पॉइंट मार्केट शुरुआत में करेक्ट कर सकता है। इस बात को आप बिल्कुल दिमाग में बिठा के रखिएगा। अब बात आएगी कि वहां से फिर मार्केट और कितना नीचे आ सकता है। तो मार्केट में इस हफ्ते की बात करेंगे तो मार्केट जिस प्रकार से इस कैंडल को देखेंगे तो मार्केट लगभग यहाँ पे बहुत बड़ा मार्केट ने एक गैप एक ब्रेकडाउन दिया था, तो उसी तरीके से हमें भी यहाँ पे एक अच्छा खासा नीचे तक, हाँ पूरा का पूरा यहाँ पे मार्केट 2000 पॉइंट का तो मार्केट में करेक्शन नहीं आएगा, पर हाँ इतना ज़रूर हो सकता है कि मार्केट वहाँ से आपको कम से कम तो भी अगला हफ्ता 1500 पॉइंट का तो मार्केट एक करेक्शन ज़रूर दे सकता है। इसलिए इस चीज़ के लिए आपको अब तैयार रहना पड़ेगा।
आगे आने वाले हफ्ते हमारे लिए किस रेंज के होंगे उसके बारे में हम तब तक डिसाइड नहीं कर पाएंगे जब तक मार्केट ये जो एक फनल बना है, ये एक चैनल बना है, जब तक मार्केट इस चैनल को छोड़ता नहीं है, जब तक मार्केट इस चैनल से निकलता नहीं है, तब तक हम बड़े मोमेंटम की तलाश में रहेंगे और मार्केट इसी रेंज को पूरा करता रहेगा। देखिए मार्केट में स्ट्रॉन्ग सबसे ये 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 ब्रेकडाउन, जब तक ब्रेकडाउन का संभावना थोड़ा सा कम है, क्योंकि मार्केट लगातार लगातार धीरे धीरे प्राइस एक्शन के साथ अगर देखेंगे तो मार्केट ऊपर ही जा रहा है। ये हायर हाई मार्केट देखेंगे तो मार्केट हायर हाई एक पोजीशन, बहुत बढ़िया मार्केट पोजीशन बनाते हुए जा रहा है। तो मार्केट अभी अगर नीचे आएगा तो बहुत ज़्यादा नीचे हम उम्मीद नहीं कर रहे हैं, यहाँ से मार्केट फिर दोबारा आपको ऊपर जाता हुआ दिखेगा। अगर आप कुछ 2024 से पहले के हफ्तों को देखेंगे तो यहाँ पे अनियमितता थी कि मार्केट में एक सही ढंग से हमने प्राइस एक्शन नहीं देखा, एकदम नीचे आ रहा, अचानक मार्केट ऊपर गया, फिर अचानक नीचे आया। लेकिन अभी जो मार्केट एक बहुत बढ़िया फनल में है तो इसको हमें टूटता हुआ हमको दिखेगा, अभी नहीं, एक दो हफ्ता, तीन चार हफ्ता, एक आध महीना और लगेगा। और जब तक मार्केट इलेक्शन नज़दीक, जितना इलेक्शन का रिजल्ट नज़दीक आएगा, तब हम शायद इस फनल को, इस चैनल को, मार्केट को हम तोड़ते हुए या टूटता हुआ हम देखेंगे। अभी हम थोड़ी देर निफ्टी के ओर चलते वहां पर देख लेते हैं वहां पे मार्केट किस तरीके से बना हुआ है। निफ्टी की बात करेंगे तो निफ्टी भी एक बहुत शानदार फनल में है, पर निफ्टी पिछले एक डेढ़ महीने से निफ्टी में हम मोमेंटम पे बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन देख पा रहे हैं, जहां पे मार्केट का लगातार ऊपर जाना और नीचे आना हफ्ते के हिसाब से बहुत ज़्यादा जटिल होते जा रहा है। जहाँ पे हमने 2024 से पहले मार्केट में नवंबर महीने में, दिसंबर महीने में मार्केट में हमने शानदार एक यहाँ पे चढ़ाव देखा और फिर इस फनल के अंदर आते हुए देखा, लेकिन उसके बाद से मार्केट बहुत ज़्यादा पेस स्लो करता हुआ, और देखेंगे तो ये वीकली एक कंसोलिडेशन है, मार्केट इस कंसोलिडेशन को और भी तेज़ कर रहा है। यहाँ पर अगर कुछ कैंडल्स को ध्यान से देखेंगे पिछले डेढ़ हफ्तों का, माफ़ कीजिएगा कम से कम छः हफ्तों का, तो छः हफ्ते हमें यहाँ पे कैंडल्स में बहुत ज़्यादा मोमेंटम नज़र आ तो रहा है लेकिन टिक नहीं पा रहा है, कोई दिशा तय नहीं कर पा रहा है। ध्यान से देखिए यहाँ पे मार्केट इस कैंडल को अगर देखेंगे मार्च महीने के आखिरी हफ्ते को, तो मार्केट यहाँ से प्राइस एक्शन के साथ ऊपर गया, पर मोमेंटम बहुत बहुत कम रहा। उसके बाद हमने देखा कि जैसे अप्रैल महीना शुरू होता, मार्केट बड़े बड़े गैप डाउन के कारण मार्केट में हमने दो हफ्तों में ही मार्केट ने इस गैप को पूरा कर लिया। अगला हफ्ता क्या होता है, मार्केट पूरी तरीके से अभी तक पहुंचा नहीं और अपने ऑल टाइम हाई तक अभी पहुंचने वाला है।
दो दिन पहले हमने देखा था कि मार्केट लगातार दो दिन बाईस हज़ार आठ सौ को मार्केट टच करके वापस नीचे आया है और अभी स्ट्रॉन्ग, बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास जो है बाईस हज़ार चार सौ पचहत्तर का जो मार्केट का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है मार्केट यहाँ पर है। अभी देखिए, अगर सपोर्ट वाइज अगर देखा जाए तो मार्केट जब इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा, एक भी हफ्ता अगर मार्केट यहाँ से ब्रेक करता है तो हमें और तेज़ गिरावट नज़र आएगी। मतलब हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि मार्केट में अगर अगला हफ्ता यहाँ से गिरावट दिखाता है तो हो सकता है कि हमें इस बार थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इस लेवल पे एक बार हमको आके मिल सकता है। अगर ये लेवल अगर टूटता है तो फिर हम धीरे धीरे करके फिर मार्केट और भी नीचे आ सकता है, इसलिए आपको थोड़ा तैयार रहना पड़ेगा। लेकिन ये तभी होगा जब मार्केट ये स्ट्रॉन्ग जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन को मार्केट जब ब्रेकडाउन देगा, ये तभी संभव है। इस ब्रेकडाउन के लिए मार्केट को इस लेवल पे आना पड़ेगा। अगर देखेंगे ये जो मार्केट का जो सपोर्ट लेवल है, इस सपोर्ट लेवल को याद रखिएगा जो है बाईस हज़ार इक्कीस का। बाईस हज़ार इक्कीस जो होगा मार्केट का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यही से हमें नज़र आएगा। क्यों ऐसा नज़र आएगा? क्योंकि मार्केट इसी के पास से जाके हो सकता है शुरुआत में आपको यहाँ पे आके थोड़ी देर रुक के फिर मार्केट दोबारा आपको एक ब्रेकआउट के साथ और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से मार्केट ऊपर जाने के लिए लालायित हो और मार्केट में हम एक अच्छा बुलिशनेस देख सकते हैं। बात करते हैं मार्केट अगर इस सपोर्ट को ले लेता है, अभी सपोर्ट को लेके अगर अगले हफ्ते एक दो दिन के अंदर अगर मार्केट बुलिश होता है तो हो सकता है कि मार्केट दोबारा आपको इस रेंज से नीचे ना आते हुए दिखे और बाईस हज़ार चार सौ पचहत्तर के ऊपर ठहरे, लेकिन ज़्यादा चांस मार्केट का नीचे आने का अब ज़्यादा है। ये कैसे ज़्यादा होगा? मार्केट अगर एक दिन भी इस लेवल के नीचे अगर गैप डाउन खुल जाए तो ये सारे सपोर्ट टूट जाएंगे और फिर मार्केट में हमको एक बेरिश मोमेंटम देखने को मिलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।